शराब के नशे में दो चचेरे भाईयों में हुई बहस के चलते एक भाई ने दूसरे पर चाकू से जानलेवा हमला कर दिया। घर में घुसकर चचेरे भाई ने इस वारदात को अंजाम दिया। वारदात को अंजाम देकर आरोपी अपने कमरे में सो गया। मौके पर पहुंचे गाओं के लोगों ने घायल शक्स को अस्पताल में भरती करवाया। पुलिस ने सारी जांच परताल करने के बाद आरोपी युवक को गिरफतार कर लिया। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार इस जानलेवा हमले में विशाल नामक शक्स गंभी रूप से घायल हुआ है। जिसका बिलासपूर एमस अस्पताल में इलाग चल रहा है। पुलिस ने आरोपी युवक सचिन ठाकुर को गिरफतार कर लिया। पिछले रात की बात है। एक सचिन ठाकुर करके एक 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 यूज है। उसका एक दोस्त है जिसका नाम बिशाल हैłem नोग बिनोडा, बागी बिनोडा के पास एक नोग गाउँ है। वहां के रहने वाले हैं। तो पिछले इसका ये कहना है बिक्टिम का कि वह दो-तिन दिन पहले जो हमारा आपस में कुछ बोल चाल हुई थी थोड़ा गाली गलोच हो गया था एक दूसरे को यह थोड़ा शराबी टाइप के लड़के हैं तो शाम को शरापी के नो ने जो थोड़ा जगड़ा किया उस दिन पर सोगे उसके बाद इसको यह लगा जो यह एक्यू कि दिन इसने क्या किया पिछले कल के वह इसको थोड़ा शराफ के नशे में था और यह जो विक्टिम है विशाल यह अपने रूम में सुआया वाथा रात को तो यह अपने इसके रूम सचीन जो उसके घर गया और इसने जो एचापू उठाया और उसके जो है पेट में गो तरह की एक गटना जो है वह बहुत मतलब दर्दमाग भी बोल सकते हैं और यह बहुत आश्चर एच्चनक टाइप की है कि लोग छोट-छोटी बातों पे जो है बूसरे को चाकू मार रहे हैं उजवन हमाचल के लिए बिलासपूर से सुरेंदर जम्वाल की रिपोर्ट के लाज़ कि आवन पुर्चला अनुन करिक्ला अकूर्कूर के लिए न्ड़ंग के लोगूर जोग्दान नेयरी इस स्पूल ॉज प्लवाज की आवन इस भी आचल एट सकते हैं इस प्यह ड़े खज्ट बोल्ट टोटे के लिए आटीए अट्यो अच्टिए चार्थिंस ए कर एक पसे घ्चराष कर दूल आसके तर खुर्चे टेन्सेंटें दाель हो स्कॉल गजिर रीम वातों बीकिरिपे से मार्ड़ा बाक्न स्कुोलरन श्रावार टीर तेमसितरा इनगर धिर्य उखे और 1 जा फिए 15 जी ती एंडकों परून अच्शार सबस्कीर धिर चैंडेवी आटनाय। ए decision is to please पाइब टेइँ और और चार्डा फूल्ज आटिक रावन च्राड्येश ऑजपना थे आपना अगश्यश थेल्डी गार्डी कि यसट्वा पल्म आप खाल्यों में तेजा थीजुड ट्थी शूल्गार सब्सक्त इस पर्तिक गार्डी थेल्यों ट्वाज़ीं इस इस शूला